कहते हैं, जब आप किसी पुल को पार करते हैं, तो आप एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर बढ़ते हैं, लेकिन दुनिया में कुछ पुल ऐसे भी हैं, जहां से गुजरते समय आप सिर्फ भौगोलिक दूरी ही नहीं, बलकि समय, भावना और कभी-कभी जीवन और मृत्यू के बीच की सीमा को भी पार कर जाते हैं, ये पुल रहस्यों और भूतिया कहानियों के गहरे धुंधलके में छिपे हुए हैं, और उनके बारे में सुनकर किसी की भी रुह काप जाती हैं, इन पुलों पर कई अंगिनत कहानिया दर्ज हैं, इन में मौजूद अद्रिश्य सा रात के समय आपकी परचाई से भी तेज चलते प्रतीत होते हैं कहीं कहानी उस धुंदली आकरती की है जो हमेशा आपकी आँखों के कोनों में दिखाई देगी लेकिन सीधे देखने पर गायब हो जाएगे कुछ पुलों पर अजीब औ गरीब आवाज है जैसे की रोने की, चीखने की या फिर किसी पुराने समय की गूंच सुनाई देती है इन ध्वनियों के स्रोत को खोजने की कोशिश में कई लोग भटक चुके हैं जो कभी लौट कर नहीं आए पुराने समय की कहानियों में कई पुलों का निर्माण उन स्थानों पर किया गया था जहां बलिदान की रस में अदा की जाती थी ऐसा माना जाता है कि इन आत्माओं की शांति भंग हुई और उन्होंने इन पुलों को अपनी भूतियां गतिविधियों का केंद्र बना लिया पुल की जरजर लकडियों के बीच से गुजरते समय अचानक हवा में ठंडक बढ़ जाती है जैसे कोई अद्रिश्य हाथ आपकी आत्मा को छू रहा हो यही रहस्य, यही डर, यही अनसुलजे सवाल है जो इन पुलों को एक साधारन मार्ग से कुछ अधिक बना देते हैं आईए अब वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं दुनिया के 10 रहस्य मई ब्रिज के बारे में बस ध्यान रखियेगा कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो अपना रिस्पॉन्स जरूर दीजिएगा क्योंकि ये वीडियो पार्ट टू है जो आप लोगों के बहतर रिस्पॉन्स का ही परिणाम है नमस्कार रहस्य मई सफर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है केनिया के तसावो ब्रिज का इतिहास खून और आतंक की स्याही से लिखा गया है यह ब्रिज न केवल अफ्रीका के दिल में स्थित है बलकि यह उस समय का गवाह है जब दो खदरनाक शेरों ने ब्रिटिश रेल निर्मान स्थल को अपने आतंक का केंद्र बना दिया था 1898 में जब उगांडा रेलवे का निर्मान हो रहा था तब यह पुल उन घटनाओं का हिस्सा बन गया जिसने इसे इतिहास के पन्नों में एक खास जगह दिलाई शेरों का ये जोड़ा जिसे तसावो के नर्भक्षी शेर कहा जाता था उन्होंने रेले पास्थल पर गाम कर रहे मजदूरों पर कई बार हमला किया करीब नौ महीनों तक ये नर्भक्षी शेर लगभग 135 मजदूरों की जान ले चुके थे लोगों के बीच ये माननिता थी कि ये शेर राक्षसी आत्माव के प्यासे थे निकिन इन कहानियों के पीछे विज्ञान भी एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है वैज्ञानिक अध्ययनों से पता चला कि इन शेरों के दातों में एक विशेश प्रकार का संक्रमन था जो उन्हें शिकार करने में असमर्थ बना रहा था और यही कारण था कि उन्होंने मानव मांस को अपना आहार बना लिया इसके अलावा तसावो क्षेत्र में जलवाईू और शिकार की कमी ने भी इन शेरों को मानव शिकार पर निर्भर होने को मजबूर कर दिया हालांकि वैज्ञानिक तरकों के बावजूद तसावो ब्रिज की कहानी अब भी रहस्य मय है स्थानिय निवासियों के लिए यह केवल एक पुल नहीं बलकि एक जगह है जहां भय, रहस्य और मौत की कहानिया आज भी हवा में गूंचती है तसावो ब्रिज आज भी उस समय के खौफनाक दिनों की याद दिलाता है जब इन शेरों ने यहां आतंक मचाया था नमबर दो ट्रोलस्टीजन ब्रिज रहस्यों और रोमांच का मिलन नौर्वे की उंचाईयों में बसा ट्रोलस्टीजन ब्रिज सिर्फ एक पुल नहीं बलकी एक रहस्यमय यात्रा है नाम से ही सपष्ट होता है कि यह पुल ट्रोल्स से जड़ा हुआ है जो नौर्वेजियन लोक कथाओं के विशाल, डरावने और जादूई जीवों को संदर्भित करता है कहा जाता है कि यह ब्रिज उन ट्रोल्स का निवास स्थान है जो रात में इनसानों को परिशान करते हैं और सुबह होते ही पत्थर में बदल जाते हैं प्राचीन कथाओं के अनुसार, इस खशेत्र से गुजरने वाले यात्री अकसर अजीबो गरीब घटनाओं का सामना करते थे कभी कोई अंजानी आवाजें सुनाई देती, तो कभी किसी को महसूस होता कि कोई उनका पीछा कर रहा है ये कहानिया इस पुल की छवी को और भी रहस्यमय बना देती हैं लेकिन ट्रोलस्टीजन ब्रिज का आकरशन सिर्फ मिथकों में ही नहीं, बलकि इसके निर्मान की अद्वितियता में भी छिपा है ये पुल बेहद घड़ी और घुमावदार सडक पर स्थित है, जिसे पार करना ही अपने आप में एक रोमांचक अनुभव है इसके चारों और फैली प्रकृती की अद्वुत सुन्दरता और धुन्द से ढकी पहाडियां इस पुल को और भी मंत्र मुग्ध कर देती हैं विज्ञान के अनुसार इन मिथकों के पीछे का सच इसक्षेत्र की भूगर भी ये विशेशताओं में छिपा है पहाडों की बनावट, घनी धुन्द और हवा की दिशा ऐसी ध्वनियां उत्पन्न करती हैं जो किसी को भी भ्रमित कर सकती हैं यहां की प्राकृतिक संरचना और मौसम की अनिश्चितता ने ही इस स्थान को रहस्यमय रूप से प्रभावित किया है ट्रोलस्टीजेन ब्रिज की यह कहानी नौर्वे की प्राकृतिक संदरता, लोक कथाओं और अध्वितियता का संगम है यह पुल किसी भी यात्री के लिए न केवल एक यात्रा, बलकि एक अनुभव है, जो उसके मन को मोह लेता है और हमेशा के लिए यादगार बना देता है पात्रपुट ब्रिज, संदरता में छिपा रहस्य पात्रपुट ब्रिज, ओडिशा के कोरापुट जिले में स्थित एक ऐसा पुल है, जिसके बारे में कई रहस्यमई कहानिया प्रचलित है इस पुल का निर्माण ब्रिटिश काल में हुआ था, और इसे स्थानिये लोगों के बीच एक भूतिया स्थान माना जाता है कहा जाता है कि जब इस पुल का निर्माण हो रहा था, तो कई मजदूरों की अचानक रहस्यमई तरीकों से मृत्यू हो गई थी लोगों ने इसे बुरी आत्माओं का प्रकोप माना, जो यहां किसी अनहोनी की चेतावनी दे रही थी इन कथाओं के अनुसार मजदूरों के भूत आज भी इस पुल पर भटकते हैं और रात के समय यहां से गुजरने वाले लोगों को डरावनी आहटें सुनाई देती हैं पात्रपुट ब्रिज से जुड़े एक और मिधक के अनुसार, यहां कई लोगों ने आत्महत्या की है स्थानिय लोगों का मानना है कि यह आत्माओं इस पुल पर आज भी मौजूद हैं और वे किसी भी नश्वर को यहां रुकने नहीं देती यह कहा जाता है कि अगर कोई रात में इस पुल पर रुक जाए तो उसे अजीबो गरीब अनुभवों का सामना करना पड़ता है हालां कि वैज्ञानिक द्रिष्टिकोन से देखा जाए तो इन कहानियों की कोई ठोस पुष्टी नहीं हुई है यह संभव है कि पुल से जुड़ी घटनाओं को लोक कथाओं और भय के मिश्रण ने एक भूतिया रूप दे दिया हो लेकिन बतादू कि फिर भी पात्रपुट ब्रिज का यह रहस्यमई आभास और यहां की कहानियों का डर लोगों के दिलों में आज भी बना हुआ है पात्रपुट ब्रिज, कोरापुट की पहाडियों के बीच में स्थित है और इसकी रहस्य मैता के कारण यह कई पर्यटकों के आकर्शन का केंद्र बन चुका है इस पुल की कहानिया सुनकर हर कोई इसे देखने और इस अद्भुत अनुभव को महसूस करने की इच्छा करता है फ्रांस के दक्षणी हिस्से में स्थित पॉंट वेलेंट्रे ब्रिज अपनी खूबसूरती और एतिहासिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है यह पुल 14. सदी में कहोर्स शहर के संरक्षन के उद्देश्य से बनाया गया था इसके निर्मान की शुरुवात 1308 में हुई और लगभग 50 वर्षों बाद 1380 में इसका कार्य पूरा हुआ इस अद्भुत मध्ययुगीन संरचना में तीन विशाल मीनारें और छह महराबें हैं जो इसे एक अद्वितीय स्थापत्य कला का उदाहरन बनाती है पूंट वैलेंट्रे ब्रिज को केवल एक साधारन पुल के रूप में नहीं देखा जाता ये सदियों से कई रहस्यों और कथाओं का केंद्र रहा है ये पूल उस समय के सैन्य वास्तुकला का प्रतीक है जब इसे दुश्मनों से रक्षा के लिए मजबूती से तैयार किया गया था इसकी मीनारों और महराबों में जो नकाशी की गई है वह एक अलग ही रहस्य को जीवन्त करती है लोग कहते हैं कि इन नकाशियों में कई प्रतीक और छिपे हुए अर्थ हैं जो समय के साथ भूले बिसरे रह गए इस पूल की सबसे रहस्यमय बात ये है कि इसके निर्माण में इतना समय क्यों लगा ये प्रश्न आज भी इतिहासकारों को उल्जन में डालता है कुछ मान्यताओं के अनुसार इसके निर्माण के दौरान कई बार तकनीकी समस्याओं का सामना करना पड़ा जो विज्ञान की दृष्टी से सामानने हो सकती है लेकिन उस समय के लोगों के लिए ये किसी अन्होनी का संके था पॉंट वैलेंटरे के आसपास की प्राकृतिक सुंदरता भी इसे और रहस्यमय बनाती है रात के समय जब यह पुल चांदनी में नहाता है तब इसकी चाया और अंधेरे में छिपी मीनारें एक अद्भुत और सजीव एहसास दिलाती है इस पुल की खासियत न सिर्फ इसके स्थापत्य में है बल्कि इसके चारों ओर बसी अनकही कहानियों और रहस्यों में भी है प्राचीनता में बसा एक रहस्यमय पुल यह पुल तेरहवी सदी के दौरान बनाया गया था और अपनी भव्यता और वास्तुकला के लिए जाना जाता है लेकिन इस पुल का रहस्य केवल इसकी निर्मान तकनीक तक ही सीमित नहीं है इस पुल के साथ जुड़े हुए मिथक और कहानिया इसे और भी रहस्यमय बना देते हैं किवदंती के अनुसार एंजी ब्रिज का निर्मान एक साधारन मानव के बस की बात नहीं थी ऐसा माना जाता है कि यह पुल देवताओं द्वारा बनाया गया था जब स्थानिय लोग नदी पार करने के लिए संघर्ष कर रहे थे तो एक देवता ने उनकी प्रार्थनाओं को सुना और रातों रात इस पुल का निर्मान कर दिया कहते हैं कि पुल के नीचे की मार्बल के पत्थरों में देवता के हाथों के निशान भी देखे जा सकते हैं जो इसे अलोकिक शक्ती का प्रमान माना जाता है वास्तविक्ता में इस पुल की निर्मान तकनीक को आज भी एक अदभुत का रिश्मा माना जाता है इस पुल के पत्थर बिना केसी बंधन सामगरी के आपस में जुड़े हुए हैं, जो इसे मजबूत और टिकाउ बनाते हैं वैज्ञानिक मानते हैं कि यह तकनीक उस समय की उन्नत इंजीनियरिंग का परिणाम है, जो आधुनिक समय में भी दुरलब है हालां कि समय के साथ एंजी ब्रिज ने कई प्राकृतिक आपदाओं का सामना किया है, लेकिन यह आज भी स्थिर और मजबूत खड़ा है स्थानिये लोग मानते हैं कि यह देवताओं की क्रिपा का ही परिणाम है लंदन के थेमस नदी पर स्थित ब्लैक फ्रियर्स ब्रिज न केवल एक प्रतिष्ठित एतिहासिक सनरचना है, बलकि कई रहस्यमई कहानियों और मिधकों का केंद्र भी है 1879 में निर्मित इस पुल ने कई दशकों तक लंदन वासियों की सेवा की है लेकिन इसके साथ जुड़ी एक कुख्यात घटना ने इसे हमेशा के लिए रहस्यमई बना दिया 1982 में इटली के एक बैंक अध्यक्ष रोबर्टो कैल्वी का शव इसी पुल के नीचे लटका पाया गया था कैल्वी को गौड्स बैंकर कहा जाता था और उनका नाम वेटिकन बैंक और माफिया से जुड़े कई विवादों में सामने आया था उनकी मृत्यू को पहले एक आत्महत्या के रूप में देखा गया लेकिन बाद में इसके पीछे माफिया के हाथ होने की आशंका जताई गई इस घटना ने ब्लैक फ्रियर्ज ब्रिज को न केवल रहस्यमई बलकी खतरनाक भी बना दिया इस घटना के बाद ब्लैक फ्रियर्स ब्रिज को कई लोगों ने शापित मानना शुरू कर दिया स्थानिय लोगों का मानना था कि यह पुल अंधेरे ताकतों का केंद्र है जो इसे पार करने वालों को अंजाने भय और दुर्भाग्य की ओर खींचता है हालां की वैज्ञानिक द्रिष्टिकोन से कैलवी की मौत के पीछे आपराधिक साजिश के कारणों को मान्यता देते हुए इन बातों को अंध विश्वास कहा गया लेकिन फिर भी इस पुल की छवी को रहस्यमई कहानियों से मुक्द नहीं किया जा सका ब्लैक फ्रियर्ज ब्रिज के निर्मान की वास्तुकला और इसकी भव्यता को नकारा नहीं जा सकता यह पुल समय के साथ विकसित हुआ है और आज भी लंदन के जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है पैरिस की सीन नदी पर स्थित ऑस्तरलिट्स ब्रिज न केवल एक शांदार स्थापत्यकला का उदाहरण है बलकि इसमें छुपे कई रहस्य और मिथक भी इसे खास बनाते हैं 1805 में बनी ऑस्तरलिट्स की लड़ाई के नाम पर इस पुल का नाम रखा गया था जो नेपोलियन बोनापार्ट की सेना की एक महत्वपूर्ण जीत थी यह पुल पैरिस के इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है और सैकडों सालों से अपनी अनूठी उपस्थिती से लोगों को मोहित करता रहा है लेकिन आस्टरलिट्स ब्रिज के साथ जुड़ी कहानिया इसे सिर्फ एक एतिहासिक स्मारक से कहीं अधिक बनाती है स्थानिय लोगों के बीच एक पुराना मिथक है कि इस उल के नीचे बहती सीन नदी में कुछ अद्रिश्य शक्तियां है जो रात के समय उल पार करने वालों को अपने चंगुल में फंसा लेती है कुछ का मानना है कि यह शक्तियां नेपोलियन की आत्माओं की है जो अभी भी अपने गौरवशाली दिनों की रक्षा कर रही है वहीं दूसरी ओर वैज्यानिक द्रिश्टिकोन इस मिथक को केवल एक अंध विश्वास मानता है वैज्यानिकों का कहना है कि सीन नदी के आसपास का क्षेत्र अत्यधिक धुन्द से गिरा रहता है जो रात के समय भयावह द्रिश्य उत्पन्न कर सकता है जिन्हें लोग अप्राकृतिक घटना का नाम दे देते हैं अब अगर मिथकों और तरकों के उल्जनों से बाहर निकल कर बात करें तो इसके स्थापत्यकला और इसका एतिहासिक महत्व इसे पैरिस का एक प्रमुख आकर्शन बनाता है वर्मोंट के कैम्बरिज में स्थित ग्रिस्ट मिल कवर्ड ब्रिज जहां एक और अपनी पारंपरिक सुन्दरता के लिए जाना जाता है वहीं दूसरी और इसके साथ जुड़े रहस्यमई किस्सों और कहानियों ने इसे एक भूतिया स्थान बना दिया है उन्नीसवी शतापदी में बना यह पुल वर्मोंट की शान्ती और प्राकृतिक सुन्दरता के बीच बसा हुआ है लेकिन जैसे ही सूरज ढलता है यह पुल एक अलग ही रूप धारण कर लेता है स्थानिय निवासियों की माने तो इस पुल के नीचे बहती नदी से अजीब और गरीब आवाजें सुनाई दीती है कुछ लोग दावा करते हैं कि रात के समय पुल पर एक धुंधली आकरती दिखाई देती है जिसे वे मिलर की आत्मा के रूप में पहचानते हैं कहा जाता है कि यह आत्मा उस मिलर की है जिसने इसी जगह पर सालों पहले खुदकुशी कर ली थी उसके बाद से यह पुल न केवल उसके जीवन के दुखद अंत का गवाह बना बलकि उसकी आत्मा के भटकने का स्थान भी लेकिन वेग्यानिक दृष्टिकोन से देखा जाए तो इस इलाके में रात के समय होने वाली धुंध और नदी के बहाव की आवाजें मिलकर एक रहस्य मैं माहौल बना देती हैं जो लोगों के दिमाग में अजीब और गरीब कलपनाओं को जन्म देती हैं फिर भी ग्रिस्ट मिल कवर्ड ब्रिज का इतिहास और इसके साथ जुड़े रहस्य इसे एक अनोखा स्थान बनाते हैं ये पुल केवल एक स्थापत्य कला का नमूना नहीं है बल्कि अपने भीतर रहस्यों की एक पूरी दुनिया को समेटे हुए है चाहे इसकी कहानिया सच हों या महज अंध विश्वास यह पुल हर आगंतुक को अपनी ओर खीचता है और उसे एक अनसुल्जे रहस्य का हिस्सा बना देता है नमबर 9 ब्लू वाटर ब्रिज कनाडा का रहस्यमई पुल कनाडा और अमेरिका को जोडने वाला ब्लू वाटर ब्रिज न सिर्फ अपनी वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है बलकि इसके साथ जुड़े रहस्यमई किस्सों और कहानियों ने इसे एक भूदिया पुल के रूप में भी स्थापित कर दिया है सन 1938 में इस पुल का निर्मान हुआ था जो कनाडा के ओंटारियो और अमेरिका के मिशिगन राज्य के बीच बहती सेंट क्लेयर नदी के उपर स्थित है इसकी नीली पानी की लहरों में छिपे रहस्य और इसके धांचे के इर्द गिर्द घूमती कहानिया इसे एक अनोखी पहचान देते हैं स्थानिये लोगों के अनुसार कई रातों में इस पुल पर अजीब औ गरीब घटनाएं घटती हैं कुछ लोगों ने दावा किया है कि उन्होंने पुल पर एक धुंदली आकरिती को चलते देखा है जिसे वे नीले आदमी के नाम से जानते हैं कहा जाता है कि यह आकरिती एक नाविक की आत्मा है जिसकी एक तूफानी रात में नदी में गिरने से जान गई थी उसके बाद से वह आत्मा इसी पुल के आसपास भटकती रहती है हालां कि वैज्ञानिक द्रिष्टिकोन से देखें तो इन घटनाओं का एक तर्क संगत कारण हो सकता है पुल के उपर की ठंडी हवाएं और नदी की सतह पर उभरती धुंध एक रहस्यमई वातावरण का निर्मान करती है जो लोगों को भ्रमित कर देती है लेकिन इन तर्कों के बावजूद ब्लू वाटर ब्रिज पर होने वाली घटनाएं लोगों के बीच डर और कौतूहल का कारण बनी रहती है यह पुल न केवल दो देशों को जोड़ता है बलकि अतीत के अनसुल्जे रहस्यों और वर्तमान के जीवित मिधकों का भी प्रतीक बन चुका है कैलिफोर्निया के सैक्रामेंटो काउंटी में स्थित फेयर आक्स ब्रिज एक साधारन पुल से कहीं अधिक है 1901 में निर्मित यह पुल समय के साथ धुंदले हो चुके रहस्यों और कहानियों का गवाह बन गया है इसकी रात की चुप्पी में छिपे अनसुल्जे रहस्य किसी भी आगंतुक को चौका सकते है कहा जाता है कि इस पुल पर कई लोगों ने अजीब और गरीब घटनाओं का अनुभव किया है ठंडी हवा का अचानक जोंका, अंजानी चायाएं और रहस्यमई आवाजें यहां सब कुछ असामान्य है कुछ लोगों का मानना है कि यह पुल उन आत्माओं का घर है जो कभी नदी में बह गई थी या फिर जिनकी मौत यहां हादसों में हुई थी खास कर रात के समय यह ब्रिज एक अलग ही दुनिया का एहसास दिलाता है हालांकि फेयर ओक्स ब्रिज को लेकर अनेक कहानिया प्रचलित है परन्तु यहां का सजी वितिहास और प्रकृती की अद्वितिय सुन्दर्ता भी उतनी ही आकरशक है चाहे आप इसे एक डरावनी यात्रा के रूप में देखें या फिर केवल एक एतिहासिक स्थल के रूप में फेयर ओक्स ब्रिज का अनुभव आपको एक बार में ही अपनी और खींच लेगा और हमेशा के लिए आपकी यादों में बसा रहेगा अब वीडियो समाप्त होता है फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ जो मिथकों, किमवदंतियों और रहस्यों में लिप्टी होगी फिलहाल ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपना रिस्पॉंस जरूर दीजिएगा